नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब? आप एक ऐसा शब्द है जो मैंने आपके नाम की जगह प्रयोग करा। इसी प्रकार यदि मैं बोलूं मैं खड़ी हूँ, तो मैं शब्द को मैंने अपने नाम की जगह पर प्रयोग किया है। इसी प्रकार कभी-कभी आपकी माताजी या पिताजी आपको आवाज़ देकर बोलते होंगे, तुम इधर आओ, तुमने खाना नहीं खाया, तुमने पढ़ाई की। यह शब्द आपके नाम के स्थान पर प्रयोग हुए हैं। इसी प्रकार से बहुत सारे शब्द ऐसे हैं जिन्हें हम नाम के स्थान पर प्रयोग करते हैं। एक और उदाहरण समझते हैं। बंदर पेड़ पर बैठा है, वह फल खा रहा है, उसने गुठली नीचे फेंक दी। इन वाक्यों में वह और उसने बंदर के नाम के स्थान पर प्रयोग हुए हैं। ऐसे शब्दों को जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। आइए कुछ और उदाहरण आपकी पुस्तक से देखें। आप कब आए? आप। मैं अभी आया हूँ। मैं। उसने खाना खा लिया। उसने। अब तुम भी खा लो। इन वाक्यों में आप, मैं, उसने, तुम यह शब्द सामने वाले के नाम के स्थान पर प्रयोग हुए हैं। इन सभी शब्दों को सर्वनाम शब्द कहते हैं। जो शब्द संज्ञा या नाम के स्थान पर प्रयोग होते हैं उन्हें सर्वनाम शब्द कहते हैं। आइए सर्वनाम शब्दों के बारे में इस वीडियो द्वारा और समझें। रोहन, तुम कहाँ जा रहे हो? मैं बाजार जा रहा हूँ। आरव, देखो कितने सुंदर फूल हैं। हाँ पारस, ये तो बहुत सुंदर फूल हैं। रोहन, तुम इधर आओ। माँ, आप चलिए, मैं आता हूँ। बच्चों, अपनी पुस्तक निकालो। मैं पुस्तक नहीं लाया। तुम पुस्तक क्यों नहीं लाए? मेरी पुस्तक कल बारिश में भीग गई थी। इन वाक्यों में अपनी, तुम, मैं, मेरी आदि शब्द नाम के स्थान पर प्रयोग किए गए हैं। उपयुक्त सभी शब्द सर्वनाम हैं। नाम के बदले प्रयोग किए जाने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं।
मैं, मेरा, मुझे, तुम्हें, तुम, तुम्हारा, आप, आपका, आपको, हम, हमको, हमारा, उन, उनको, उन्हें, कौन, क्या, किसका, इनका, इन, इन्हें, वह, यह, वे, ये, जिसका, जो, जिन्हें। संज्ञा शब्दों की तरह Sarvnam शब्द भी एक वचन और बहुवचन होते हैं। आइए देखें कैसे। Sarvnam शब्दों के एक वचन और बहुवचन शब्द जानो। एक वचन, बहुवचन। मैं, हम, उसे, उन्हें, वह, वे, यह, ये, तू, तुम, मेरा, हमारा। तो देखा बच्चों आपने किस प्रकार से Sarvnam शब्द संज्ञा शब्दों के स्थान पर प्रयोग होते हैं और भाषा को और सुंदर बनाते हैं। इनका अभ्यास अपनी पुस्तिका में करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।